अब हम बात करने वाले हैं seating arrangement के अपने सेकंड क्वेश्चन की। तो देखो हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा है, eight friends P Q R S T V W and Y are sitting around a square table in such a way that four of them sit at the corner of the square while remaining four are sit in the middle of each of the four side. The one who sit at the corner faces the center while those who sit in the middle of the sides faces outside. अब देखो हमारे पास अरेंजमेंट कैसा दिया है, स्क्वायर। तो हम सबसे पहले एक स्क्वायर बना लेंगे, ठीक। हमने सबसे पहले एक स्क्वायर बना लिया और उसके बाद क्या लिखा है कि हमारे पास जो एट फ्रेंड्स हैं उनमें से फोर तो हमारे, उनमें से फोर फ्रेंड हमारे कॉर्नर बैठे हुए हैं और फोर हमारे मिडिल ऑफ द साइड, मतलब साइड के बीच में बैठे हुए हैं, ठीक, साइड के बीच में। और हमसे ये कहा गया है कि जो लोग हमारे कॉर्नर पे बैठे हैं, हैं जितने भी लोग हमारे कॉर्नर पे बैठे हैं उनका फेस सेंटर की ओर है, उनका फेस किधर है, सेंटर की ओर है। और जो लोग बीच में बैठे हैं, मतलब साइड के बीच में, उनका फेस आउटसाइड है। जो लोग मिडिल ऑफ द साइड बैठे हुए हैं उनका फेस आउटसाइड है। अब देखो ये तो हमारा इतना काम हो गया। अब हम आगे अपना क्वेश्चन पढ़ते हैं। आगे क्या लिखा है, P who faces the centre sits third to the right of V. मतलब पी जिसका फेस सेंटर की ओर है वो वी के राइट में थर्ड पोजीशन पे बैठा हुआ है। वी के राइट में थर्ड पोजीशन पे हमारा पी बैठा हुआ है और पी का फेस किधर है, सेंटर की ओर है। इसका मतलब हमारे पास चार पोजीशन है, एक दो तीन चार, चार पोजीशन है हमारी जहाँ पे जो हमारे बंदे बैठे हुए हैं उनका फेस किधर है, सेंटर की ओर है। अब हमें इन चार में से किसी एक पोजीशन पे हमको पी को बैठाना है। तो मान लो हमने पी को यहाँ बैठा दिया, ठीक, पी को अगर हमने यहाँ बैठा दिया, अब देखो पी और वी के बीच में कितना गैप है, दो का। इसका मतलब पी और वी के बीच में दो लोग बैठे हुए हैं। इसका मतलब वी हमारा या तो यहाँ पे होगा या तो वी हमारा यहाँ पे होगा। क्यों? क्योंकि पी और वी के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं, दो लोग। इसका मतलब पी के बाद दो लोग बैठेंगे, उसके बाद हमारा वी आएगा। यहाँ पर भी पी के बाद हमारे दो लोग बैठेंगे, उसके बाद हमारा वी आएगा। इसका मतलब या तो वी हमारा यहाँ बैठेगा या तो वी हमारा यहाँ बैठेगा। अब हमें ये चूज करना है कि वी हमारा यहाँ बैठेगा या यहाँ बैठेगा। तो कंडीशन क्या है, जो पी है हमारा वो वी के राइट में थर्ड पोजीशन पे बैठा हुआ है। तो देखो मान लो हम ये वाली पोजीशन लेते हैं, यहाँ पे हम लोग ये वाली पोजीशन लेते हैं, तो यहाँ पे राइट कौन सा है और लेफ्ट कौन सा है, इसके लिए राइट कौन सा होगा और लेफ्ट कौन सा होगा हमें ये चेक करना है। तो हमने बताया था कि जब भी हमें ये देखना हो कि राइट कौन सा है लेफ्ट कौन सा है, तो वहाँ पे अपने आप को एज्यूम करो, ये एज्यूम करो कि यहाँ पे तुम बैठे हुए हो और तुम्हारा फेस आउटसाइड की ओर है।
अगर तुम यहाँ बैठे हो और तुम्हारा फेस आउटसाइड है तो तुम्हारे लिए राइट कौन सा होगा? ये वाला होगा। ये वाला तुम्हारे लिए क्या होगा? राइट होगा। और ये वाला कौन सा होगा? लेफ्ट होगा। ये वाला क्या होगा? लेफ्ट होगा। इसका मतलब अगर हम वी के राइट में देखें, वी के राइट में थर्ड पोजीशन पे एक दो तीन, यहाँ पे हमारा पी होना चाहिए था, लेकिन पी हमारा कहाँ पे है? यहाँ पे है। इसका मतलब ये वाला जो पोजीशन है वो गलत है, ये वाला पोजीशन गलत है। वी हमारा यहाँ बैठेगा, वी हमारा कहाँ बैठेगा? यहाँ बैठेगा। अब देखो अगर हम आगे पढ़ें तो क्या लिखा है? T who faces the centre, T जो सेंटर की ओर फेस किए हुए है is not the immediate neighbour of V. इसका मतलब टी हमारा सेंटर की ओर फेस किए हुए है लेकिन वी के इमीडिएट नेबर में नहीं बैठा है। इसका मतलब ना तो यहाँ पे, ना तो यहाँ पे टी बैठा है, ना यहाँ पे टी बैठा है। तो टी हमारा कहाँ बैठेगा? यहाँ बैठेगा। टी हमारा यहाँ बैठेगा। अब आगे क्या लिखा है? Only one person between, uh, sits between V and W, मतलब वी और डब्ल्यू के बीच में केवल एक बंदा बैठा है। वी और डब्ल्यू के बीच में, वी और डब्ल्यू के बीच में केवल एक बंदा बैठा हुआ है, ठीक। वी और डब्ल्यू के बीच में एक बंदा बैठा हुआ है। अब हमें ये नहीं दिया है कि, अ, वी के राइट में बैठा हुआ है कि वी के लेफ्ट में बैठा हुआ है। तो देखो वी और डब्ल्यू के बीच में एक का गैप है, इसका मतलब हमारा डब्ल्यू या तो यहाँ बैठ सकता है, अभी हमें क्लियर नहीं है तो हम इसको थोड़ा दूर दूर लिख लेते हैं, ठीक। या तो हमारा डब्ल्यू यहाँ बैठेगा, या तो हमारा डब्ल्यू यहाँ बैठेगा। तो देखो अभी हमें क्लियर नहीं है कि हमारा डब्ल्यू यहाँ बैठेगा या यहाँ बैठेगा, इसलिए हमने इसे थोड़ा दूर लिखा है। अब अगर हम आगे क्वेश्चन पढ़ें तो हमको लिखा है O sits second to the right of Q, मतलब ओ जो है वो क्यू के राइट में सेकेंड पोजीशन में बैठा हुआ है। अ, जो एस है वो sits second to the right of Q, मतलब एस जो है वो क्यू के राइट में सेकेंड पोजीशन पे बैठा हुआ है, क्यू के राइट में सेकेंड पोजीशन पे बैठा हुआ है। Q faces the centre, Q ने सेंटर की ओर फेस किए हुआ किए हुए है, ठीक। क्यू जो है हमारा वो सेंटर की ओर फेस किए हुए है। तो देखो अगर हमारा क्यू यहाँ बैठ गया, अगर मान लो हमारा क्यू यहाँ बैठ गया तो क्यू के लिए राइट कौन सा होगा? क्यू के लिए राइट ये होगा और लेफ्ट कौन सा होगा? ये होगा। कैसे? यहाँ पे एज्यूम करो कि तुम बैठे हो और तुम्हारा मुंह किधर है? सेंटर की ओर है, तो तुम्हारे लिए राइट कौन सा होगा? राइट तुम्हारे लिए ये होगा और लेफ्ट कौन सा होगा? ये होगा। तो देखो क्यू के राइट में सेकंड पोजीशन पे हमारा कौन बैठा है? एस बैठा है। अगर हम इसके राइट में जाएं सेकंड पोजीशन पे तो हमारा कौन बैठा है? टी बैठा है। इसका मतलब ये वाली पोजीशन हमारी क्या है? गलत है।
तो हमारी कौन सी पोजीशन बची? ये वाली। इसका मतलब क्यू हमारा यहाँ पे हो गया। अब हम देखें अगर तो हमारे लिए राइट ये हो जाएगा और लेफ्ट ये हो जाएगा, और क्यू के राइट में सेकंड पोजीशन पे हमारा कौन बैठा है? एस बैठा है। ठीक, क्यू के राइट में सेकंड पोजीशन पे एस बैठा हुआ है। ये हमारा इतना कम हो गया। अब लिखा है R is not immediate neighbour of P. इसका मतलब पी के इमीडिएट नेबर में हमारा आर नहीं हो सकता। इसका मतलब पी के इमीडिएट नेबर मतलब यहाँ पे आर नहीं होगा और ना ही आर यहाँ पे होगा। तो हमारे पास कौन सी पोजीशन बची? ये वाली। इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा? आर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास? आर. और अगर यहाँ पे आर हो गया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा? यहाँ पे हमारे पास डब्लू हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा? डब्लू। अब हमारे पास सारे पोजीशन फिल हो गए, केवल एक पोजीशन बचा है। अब एक कौन बचा है? वाई। हमारा कौन बचा? वाई। इसका मतलब यहाँ पे कौन हो गया हमारा? वाई। ये हमारा पूरा अरेंजमेंट कंप्लीट हो गया। ये पूरा अरेंजमेंट हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक। हमने पूरा अरेंज कर लिया। अब हमसे क्वेश्चन क्या बनेगा? क्वेश्चन ये बनेगा कि डब्लू के सामने कौन बैठा है। ये कह लो कि डब्ल्यू, डब्ल्यू के अपोजिट कौन बैठा हुआ है। तो डब्ल्यू के अपोजिट कौन बैठा हुआ है? आर. वाई के अपोजिट कौन बैठा हुआ है? वी. पी के अपोजिट कौन बैठा हुआ है? एस। या ये कह देगा कि क्यू के तरफ किसने फेस किया हुआ है, क्यू के तरफ फेस किसने किया है। तो क्यू की तरफ किसने फेस किया है? टी ने किया है, ठीक। हमसे ये पूछ लेगा कि पी और टी के बीच में कौन बैठा हुआ है। तो पी और टी के बीच में कौन बैठा हुआ है? वाई। टी और वी के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं? दो लोग बैठे हुए हैं। टी और वी के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं? दो लोग। इस तरीके से, इस तरीके से नंबर ऑफ क्वेश्चन हमारे बन सकते हैं। और इनके लिए हमारे पास टाइम दिया हुआ होता है, इनके लिए हमारे पास टाइम दिया हुआ होता है, और इनमें से कम से कम हमारे तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, ठीक। एक क्वेश्चन देगा और उसमें से हमें तीन से चार क्वेश्चन पूछ लेगा। तो याद रखना ये कम से कम पाँच या छः नंबर के क्वेश्चन आते हैं। अगर हर एक क्वेश्चन एक एक नंबर का है तो हमारे पास चार से पाँच प्रश्न होते हैं जब भी हमारे पास ऐसे क्वेश्चन दिए होते हैं, ठीक। ये हो गया हमारा seating arrangement का सेकंड टाइप। अब हम आते हैं अपने थर्ड टाइप पे, लीनियर अरेंजमेंट पे, ठीक, लीनियर अरेंजमेंट पे।